प्रफेक्ट स्क्राइब क्मारी और टोड़ी विल स्टार्ट एक्सराइब 6.4 क्यों नम्बर 4 क्यों नम्बर 4 में क्या है find the list number which must be subtracted क्या है find the list number which must be subtracted from each of the following numbers so as to get a perfect square जिससे हमें क्या मिलें perfect square मिले also find the square root of the perfect square जिससे हमें क्या मिलें जो नम्बर मिले उसका perfect square root मिले of the perfect square so obtained इसमें क्या कहता है कि इसमें से क्या subtract करें क्या वो number सबक्रेट करें जिससे यह जो नंबर है वोगा सब्सक्राइब करने के बाद जो नंबर आए वह हमारा परफेक्ट स्केर रूट बन जाए तो देखते हैं सबसे पहले करेंगे कितना जीरो करेंगे में तुसे मुट्प्लाई करेंगे तू तू कूज आ इस नमबर ये वह लिश्ट नमबर है अगर इसमें से सब्ट्रेक्ट कर दें हम bruk też में चिवर ट्रेट तो में से तो सबसे पहले वह नंभः अगया लिश्ट नंबर कितना आगया हमारे पास तो पर फोंदर नंबर अगया वह सबस्कétais grants कर दे he 20 आजएगा क्यों की तो ही इसमें ज्यादा आदा तो ज्यादा को ने क्या कर दिया उसमें से माइनस कर दिया जो हमारे पास गीवन नमबर था तैस़ agent 2 तो इसका जो इसका स्वकेर और याईगा 20 रिशार रूट इसका हमारे पास 20 सबसे पहले हम स्केर रूट निकालेगा सबसे पहले हम स्केर रूट निकालते हैं सबसे पहले पेर बनाएंगे एक तो यह पेर बन गया और एक यह पेर बन गया इसका हम निकालेंगे स्केर रूट अब देखो किस पे जाएगा एक पेर उतार लेगे कितना जाएगा 389 अब इसको किस से करें देखो अगर बन से करें तो एक बनाएगा तो कितना जाएगा तो इसका मतलब यह किस से जा रहा है यहां फोर से इसको क्या कर दें मल्टिप्लाई तो साइड में फोर रखेंगे यहां भी क्या रखेंगे फोर रखेंगे यहां रख दिया फोर तो इसका मतलब अगर इस नंबर Conference से माइनस करें तो जो नंबर बचेगा वह हमारा किया ज्यक्त इक Als अब भी रिक्वार्ड नमबर के आज जाएगा अपने पास 1,9,89 में से हम कितना माइनस करेंगे 53 तो यह 6 बच गा, 8 में से 5 गे 3 और यह हो जाएगा कितना 9 और यह 1 तो यह जो नमबर है, यह एक हमारे पास perfect square नमबर आजाएगा इसका जो square root है वो कितना जाएगा 44 कितना जाएगा इसका square root 44 पास नमबर 3 पास नमबर 3 में क्या करेंगे सबसे पहले बही बात है कि इसका हम square root निकालेंगे अब square root निकालने के लिए हम pair बढ़ाएगे, पैर पिछे से बढ़ाएगे यह pair हो गया, और एक यह pair होगा, अब कितने पे जाएगा देखू, 55 जा 25 पे जाएगा तो 55 जा 25 32 में से 25 माइनस करेंगे तो 12 में इस 5 का कितना हो से जाएगा 7, अब यह pair उतारेंगे यहाँ pair कितना है next to 50, अब 5 का double करेंगे तो 5 का double कितना हो जाएगा 10, double मतलब इसको 2 से multiply करेंगे 10 हो गया, अब देखो किस से जाएगा अगर 3 से करें, तो 3, 3 जा 9 3 बंजा 3, नहीं जाएगा 4 से 4, 16, 4 बंजा 4 नहीं जाएगा 55 जा 25, 5 बंजा 5 6 से 66 जा 36, यह भी नहीं गया 7, 7 जा 49 7 बंजा 7, 7 से किया गए हमने इसको, तो 7, 7 से 49 7 बंजा 7, तो इस पे जाएगा क्योंकि next number तो इस से greater जाएगा तो इसको किस से कर दें, 7 से यहां भी 7 लिख देंगे, यहां भी 7 7 से 49 और यह कितना जाएगा 7 बंजा 7 इस में से माइनस करेंगे, तो कितना बजाए 1, यह 0, 0 तो यह वो list number है, जिसको इस number में से सब्टैट करेंगे, तो जो number बजाएगा वो एक perfect square number हमारे पास बजाएगा, तो इसमें वो list number तो कितना आगया, हमारे पास list number तो कितना आगया 1, अब जो square root है, वो किस के आएगा, 3, 2 5, 0 में से, हम क्या minus कर दे, 1 minus कर दे तो यह कितना होगा, 9, और यह 4, यह 2, और यह 3, तो यह जो number बजा है, कौन सा, 3, 2, 4, 9 का जो square root होगा वो कितना हो जाएगा, 57 तो यह वो required number है, जिसका square root कितना है, 57, पास number 4, 4 में क्या है, 8, 25, तो इसका square root निकालेंगे, 8, 2, 5 अब पेर बनाएंगे, पेर पिछे से बनाएंगे और यह 1 number भी अपने आप में क्या है, पेर है तो 2, 2, 4, 3, 3, 9 जादा गया, तो किस पे चल जाएगा, यह 2 से चल जाएगा, 2, 2, 2, 4 8 में से 4 माइनस करेंगे, कितना होगा, 4 अब लास्ट डिजिट 5 है, तो इसका क्या option है, कि यदि इसको 4 से करेंगे, हम multiply, अगर 4 से करें, तो 4 भी साइड में रखेंगे 4, 4, 4, 4, 16 4, 4, 16, और 170, यह ज़्यादा कमा राइस से, अब 7 से करें, 8 से करेंगे इसको, तो 8, 8, जा 64, और 6, एट फ़र्जा 32 और यह कितने हो जाएंगे 38 और यह इसकी नहीं रेष्टा आगा 9 से करेंगे 9 9 जा 81 8 और 9 फ़र्जा 36 36 और यह कितना जाएंगा 44 वजग आगया तो इसका मतब नहीं किसे होगा 8 से हो जाएंगा तो 8 से किया तो 8 8 जा 64, कहरी के 6, 8 4 जा 32, और 6 कितने हो जाएंगे 38, इस में से minus करेंगे, इस में से क्या करेंगे, minus, तो 5 में से 4 गया कितना आएगा, 1, यहां से carry कर लें, तो 12 में से 8 गया, 4, तो देखो, अगर इस 41 को, इस में से यह remainder बचाया इतना, तो इसका मतलब, अगर इसको इस में से minus कर दें, तो जो number बनेगा, वो यह perfect square number आजाएगा, तो हम क्या करेंगे, वो list number जो subtract करना है, वो कितना आगया, हमारे पास 41, तो यह आजाएगा, list number, list number is equal to, कितना आगया, 41, तो square root, course number का निकालेंगे, कि 8 to 5 में से, हम कितना minus कर दें, 41, तो 5 में से बन गया, कितना बज़ेगा, 4, यहां से carry किया, 12 में से 4 गया, 8 और यहां कितना बज़ेगा, 7, तो यह required number आगया, जो एक perfect square number है, कितना आजाएगा, 784 का, जो square root है, वो कितना आजाएगा, 28, इसका square root कितना आगया, required number का, 28, तो पार्थ नमबर, 5, तो पार्थ फिट में क्या है 4000 है तो इसका सबसे पहले हम क्या निकालेंगे स्केर रूट निकालेंगे तो 4000 लिख लिए हमने यहां पर इसके बनानी हमने पेयर तो टू पेयर बन गए इसके पास तो इसमें कितने बढ़ जाएगा जाता गया तो किस पे चला जाएगा है इसके चला जाएगा इसके सबसे करेंगे इसको टू से करें तो यहाँ से फोर्ट वोड़ प्रेल तो टू से बढ़ नहीं बंढ़ेंगे तो किससे कर देए इसको अगर इस नंबर में से माइनस कर दें तो जो नंबर आएगा उसका स्केर रूट 63 आजाएगा तो हम क्या करेंगे यह लिस्ट नंबर तो आगया अमारे पास जो रिमेंडर बचा है लिस्ट नंबर तो कितना आगया 31 आ गया अब उस वो नमबर निकालेंगे जिसका square root के इतना आएगा 63 तो इसमें से यह जो extra number है minus करतेंगे यह 9 बच गया 9 बच गया 6 यह 9 बच गया और यहां से carry कर रहे थे तो कितना जाएगा 3 9 6 9 तो 3 9 6 9 वो नमबर आ गया जिसका square root कितना बनेगा हमारे पास 63 इसके साथ अपना question number 4 complete होता है Hello this is Manos Maree and we are going to start exercise 6.4 and question number 5 part first question number 5 में क्या है find the list number हमें वो list number find करना है कौन सा which must be added which must be added to each of the following numbers जो इन नमबर हमारे पास गीवन है जैसे for example हमने पार्ट first किया है कि इसमें कौन सा वो list number add किया जाए so as to get a perfect square जिससे हमें एक perfect square मिल जाए also find the square root of the perfect square so obtained और फिर जो perfect square number आएगा उसका हमें क्या निकालना है square root निकालना है कि उसका square root कितना आएगा तो किस पे चला गया है यह तू टू जा four पे तो five में से four गया तो कितना जाएगा one तो यह आजाएगा one इसका double करेंगे तो two को two से multiply करेंगे कितना जाएगा four आप यह pair लेके आएगे तो कितना जाएगा one twenty five two से करेंगे तो 84 आएगा three से करेंगे तो three three is a nine three four जाएगा तो इसका मतलब किस से जाएगा यह तू से जाएगा तो इसमें क्या जाएगा तू तू जा four और two eight जा two four जा eight तू जा four and two four जा कितना आगा eight तो इसमें से माइनस करेंगे तो five में से four गए one यहां से carry कर लिया तो twelve में से eight गए कितने बच गए हमारे फास four बच गए तो यह कितना जाएगा फॉर्टी वन ओगया तो रिमेंट बच गया यह फॉर्टी वन अब देखो इसमें कि पुछा है कि कौन सा वह लिस्ट नंबर एड किया जाए तो इसका मतलब आफ सिंपल सी बात है जो थ 51 का स्केयर जो है वो इस से मिलेगा हम इलेगा तो हम क्या लेते हैं कि इस से नेक्स नंबर लेते हम किसे जो 22 बार Sumatra कितना होगा अब 23 को 23 से मुल्टीबाई काथ इसका स्केर देप्वानटेटूसे नेक्स इसका होगा जब 23 को हम 23 से मल्टिप्लाई करेंगे तो 33 जा 9, 3 तूजा 6 और 2 तूजा 6, 2 तूजा 4 यह 9 और यह 12 और यह 5 तो यह आजाएगा हमारे पास 5 to 9 जब 23 को 23 से मल्टिप्लाई किया तो कितना जाएगा 5 to 9 अब जो डिफ्रेंस आया किसका 5 to 9 और इस नंबर का जो हमारे पास दे रखा था 525 तो लिस्ट नंबर निका देंगे सबसे पहले कि कौन सा नंबर एड किया जाए तो देखो यह से नंबर का जो हमने किया तो उसका स्केर कितना है 529 23 का जो स्केर है वो कितना है 529 इसमें से हम यह नंबर माइनस कर देंगे जो हमारे पास दे रखा था 525 तो 9 में से 5 कितना बचेगा फॉर यह जीरो यह जीरो इसे रोख मतलब यह हमें सा नंबर इसमें एड किया जाए कि इनका डएसफेट मैं है कितना आया है फोराय कर दे तो रिक्वाएड श्केड रूट वाला नंबर हमतंस रहेंगी हम करेंगे हैंस 5 to 5 में हम कितना add कर दें? 4 तो कितना जाएगा? 5 to 9 तो 5 to 9 वो नमबर है जिसका square root कितना जाएगा? 23 तो लिखेंगे square root of 5 to 9 का कितना जाएगा? 23 5 to 9 वो required नमबर आएगा जिसका square root कितना जाएगा? 23 Hello, this is Let us start part number 7 यह नमबर है हमारे पास 1750 कहता है कि इस नमबर में क्या? वो लिखेंगा एड़ किया जाए जिससे यह perfect square number बढ़ जाए तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? इसका square root निकालेंगे तो इस square root का साहीं लगा हमने? तो pair बनाएगे, एक तो यह pair बन गया और यह pair बन गया तो 17 है, तो किस से divide हो गया सरसे पहले? 4, 4 जा किस square number से? 4, 4 जा 16 तो यह हो जाएगा हमारे पास 4, 4 जा 16 17 में से 16 माइनस किया तो 1 इसका double करेंगे तो 4 का double कितना हो जाएगा? 8, double मतला 2 से multiply अब यह pair उतार लेंगे तो pair बच गया हमारे पास 150 हो गया तो जो नमबर है अब इसको किस से करें? 2 से करेंगे, तो 2 जा 4, 2 8 जा 16 जादा गया तो इसका मतलब इसको किस से करना पड़ेगा? 1 से ही multiply side में 1 लिखेंगे यहां भी 1 लिखेंगे तो 1 पे गया तो यह कितना आ जाएगा? Simply हमारे पास 81 तो 10 में से 1 गया, कितना पास गया? 9 यह 14 में से 8 गया? 6 तो यह अब यह extra number है इसमें से अब देखो, simple सी बात है जो 41 का स्केर है वो इससे क्या होगा? कम होगा तो इसका मतलब हम यह next number ले ले 41 से, 41 से next number ले ले तो 41 से next number कितना हो जाएगा? 42 आप 42 को 42 का स्केर निकाले तो स्केर का मतलब उसी number को उसी number से multiply करें तो 42 को हम 42 से multiply करते हैं तो यह कितना आता है? 2 to the 4, 4 to the 8 फिर 4 to the 8 और 4 to the 16 यह 4, यह 16 होगे और यह 7 और यह 1 तो कितना आजाएगा? 1764 आगया अब यह इससे next number ले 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 तो इसका जो स्केर है 42 का स्केर यह इससे क्या है? जाता है तो इन दोनों का difference निकालेंगे कि कितना आएगा हमारे पास? तो हम यह difference निकालेंगे तो यह आजाएगा हैंस यह जो difference निकालेंगे 1764 का मेंसे माइनस कर देंगे 1750 तो यह कितना बच गया? 6 में 5 गया? तो यह 14 वो लिष्ट नंबर आगया वो अगर इसमें एड कर दें तो यह एक परफेक्ट स्केर नंबर बन जाएगा तो हम क्या कर दें? कि भी रिक्वाइड स्केर रूट वाला जो नंबर आएगा उसमें क्या कर दे? 1750 में कितना प्लस कर दे? हम 14 प्लस कर दे यह 4 आगया, यह 6 आगया 7 और 1 तो यह हमें परफेक्ट स्केर नंबर बन गया तो इसका जो स्केर रूट आएगा इसका स्केर रूट 1764 का स्केर रूट आएगा वह कितना आजाएगा 42 आजाएगा 42 तो इसके स्केर रूट नंबर बन जाएग Hoş हम क्या करें है следующ 252 का स्केर रूट निकालने के लिए यह पार बनाएंगे यह पैर बन गया इसे करेंगे कितना जाएगा तो आप ऑजेगा अब यह पेर लेखिते आएगे तो कितना जाएगा जो और पहुको किसे करेंगे इसको इस से चला जाएगा हमारा किसे जैसे 15 से ऐसी मुर्टिप्लाइए करेंगे तो कितने मैंनस करेंगे 12 में से 5 वे कितने बचेगे 7 और 4 में से 2 गया तो इतना जाएगा 2 तो यह मतलब यह इसका जो स्केर है सिंपल सी बात है तो 15 का जो स्केर है वो इसके स्केर से क्या होगा कम होगा तो हम इससे एक ग्रेटर नमबर लेते हैं तो 15 से नमबर कम सा होगा, 16 16 सका स्केर लीकालाते हैं 15 चेख से नमबर क्यतना उजाएगा 16 होगा सिस्टीन इन्टु सिस्टीन को शिस्टीन से मल्टिप्लाई करेंगे तो यह कितना जाएगा 16 को 16 से मल्टिप्लाई एस इसक्स और 6 आज-चीन आज-चीन nos और जो given number है, इसका हम difference निकालेंगे, कि वो कौन सा list number है, जो इसमें add करेंगे, तो इसमें difference क्या जाएगा इसमें, इनका difference किसना, 256 में से क्या minus कर देंगे, 252, चाहिए लिख दो, hence, हैंस, हैंस, इसमें कितना बज़ जाएगा, इसमें से minus करेंगे, तो 4, तो 4 वो list number है, जो इसमें add करेंगे, तो required number कौन सा जाएगा, required number, जो 4 इसमें add करेंगे, 252 में, कितना add करेंगे, 4 add करेंगे, तो कितना जाएगा, यह 256 आज जाएगा, तो 256 यह वो नमबर आ गया, जो एक perfect square number है, तो 256 जो है, इसका square root कितना जाएगा, इसे हो, next number ही, कितना जाएगा, 16 आज जाएगा, तो 256 का square root है, हो हमारे पास कितना हो गया, 16, start part number 4, तो हमारे पास यह fourth part को यह दे रखा, 1825, कि कि इसमें क्या वो list number add करें, जिससे की perfect square number मन जाए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका square root निकालेंगे, तो इसका square root निकालेंगे, 1825 को, तो square root निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पेर बनाएगे, एक तो यह पेर बन गया, और यह पेर बन गया, तो इसमें कितने पर जाएगा ही? 4 फोर जा 16 पर जाएगा? तो किस से करें, किस स्केर नंबर से करें, इसको 4 से करें तो 4 फोर जा कितना हो जाएगा? 16, तो 8 में से 6 कितना बचें, अमारे पास 2 यह 0 होगा इधर, आप 4 कोटुक से मल्टिप्लाई करो तो 4 फोर जा कितना हो जाएगा? 8, अब यह पेर ले आओ लिचे, तो पेर कितना हो जाएगा? 2, 2, 5, तो इसको किस से करें? अगर 2 से करें इसको, तो 2 फोर जा 4, 2 एट जा 16, 3 से करें, तो कितना आजाएगा? 3, 3, 9 और 3, 8 जा 24, तो 249 इससे जादा गया, को यह आजाएगा आपने पास कितना फूर व्याट जाए तो इस मेंस किया तो इसे माइनस करेंगे तो 5 मेंस किया तो कितना वरद जाएगा 6 तो इसने 42 का जो स्केर है यह से क्या एगा इस से क्या है कम है तो कम आएगा तो इसका मतर्ब इससे हम एक नश्ट नंबर ले लेगे तो 42 से जो नेक्स नंबर होगा वह कितना होगा 43 उसका स्पीर निकालते हैं और यह वन तो यह कितना जाएगा वन एट फोर नाइज यह जो नंबर आया यह से क्या है ग्रेट आया है तो इसका इसका डिफ्रेंस निकालेंगे कि वो निष्ट नंबर निकालेंगे जो इसमें हम एड करेंगे तो इस नंबर का इस नंबर का क्या निकालेंगे हम डिफ्रें 24 आगा है हमारे पास अब 24 यह वो लिस्ट नंबर है जो इसमें एड़ करेंगे तो यह परफेक्ट के नंबर बन जाएगा तो लिस्ट नंबर डैट डिट लिस्ट नंबर डैट डैट डिट वो कितना जाएगा 24 तो इसमें कौन सा नंबर इसमें 8 1 8 2 5 में कितना एड़ कर दें 24 तो 9 यह 4 यह 8 1 तो यह वो नंबर है जो परफेक्ट स्केर नंबर है और इसका जो स्केर रूट आजएगा कितने 1849 का जो स्केर रूट है वो कितना जाएगा इससे नेक्स स्केर गड़ीन यह 43 तो इसका स्केर रूट है इसका स्केर रूट निकालते हैं तो 6412 का स्केर निकालेंगे हम तो सबसे पहले क्या बनाएंगे पेर एक पेर बन गया और यह यह बन गया तो किस पर जाएगा एट जा 64 एट जा कितना चल जाएगा 64 तो 64 में से 64 माइनस करेंगे कितना जाएगा जीवाब 8 का डबल करो कितना जाएगा 16 अब पेर लिकर जाएगे तोई कितना बढ रहा ह susit वानस करेंगे टोगी न हो गया अब यह जो नंबर है 80 इसका जो स्केर है इससे कम आएगा तो हम क्या करें इससे एक next number ले रहते हैं जिसका स्केर इससे क्या आएगा जब आएगा तो 80 से next number कौन से होगा 81 जो है उसको 81 से multiply करेंगे सका square करना है तो 81 को किसे करेंगे 81 से multiply कितना आगे 81 एट बन जा एट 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 जा 64 तो बज़ गया और एट और एट कितने होगे 16 और 4 और 5 और यह जाएगा 6 तो यह आगा हमारे पास 6561 अब यह जो नंबर है इससे ग्रेट है तो इसका इसका difference निकालते है जिससे हो हमारे सूस्व लिस्ट नंबर आएगा जो इसमें एड करेंगे तो क्याम से इसमें हाट लिष्ट नंपर लिष्ट नंबर ईनपर जैड ऐसंद नसे टाइड गया टो इसमें अट पर जाएगा वह लघा शीपाईब 4 बच गया और 5 में से 4 गया 1 तो यह कितना जाएगा 149 तो 149 वो लिष्ट नंबर है जो इसमें एड़ करेंगे तो यह नंबर एक perfect square नंबर बन जाएगा तो क्या जाएगे hands इसकी कितना था 6 4 1 2 में एड़ करें 149 तो यह कितना हो जाएगा 11 और 5 और 116 एकिटन ओगा 5 और 6 इसेयं अफंगी पाइडरी स्क्वाइग 커का 6 ऐसक्वा नश्यक के नंबर हमें 81 आएगा 6 5 6 1 का जो स्केर रूट है वो कितना आएगा 81 और इसके साथ अपना Q5